हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज बहुलक निकालना सीखेंगे कि बहुलक को किस प्रकार से निकाला जाता है। फ्रेंड्स, बहुलक निकालने से पहले आपको बहुलक का अर्थ पता होना चाहिए। फ्रेंड्स, यदि आपको बहुलक का अर्थ पता हो जाता है तो आप किसी भी सीरीज का बहुलक बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका से निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुलक का अर्थ होता है कि कोई सीरीज दिया जाता है, उस सीरीज में आपका कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है, वही संख्या उस सीरीज का बहुलक होता है। फ्रेंड्स, चलिए इसको हल करके आपको बताते हैं कि इसमें से बहुलक आप कैसे निकाल सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके लिए पहला क्वेश्चन लिया गया है। यहाँ पे एक सीरीज दिया गया है। देखिए, यह सीरीज क्या है कि बारह है, बारह, तेरह, बारह और दस है। इसमें आप सीरीज में देखिए कि कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है। फ्रेंड्स, जब इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे बारह लिखा है, यहाँ पे बारह है, यहाँ पे बारह। इस सीरीज में सबसे अधिक बार बारह आया है। यहाँ पे आपका बहुलक कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखेंगे बहुलक, यहाँ पे बहुलक कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, बारह। यही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए सबसे अधिक बार कौन सी संख्या आई है, बारह, तो आपका बहुलक कितना होगा, बारह होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को हल करके बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे सीरीज दिया है, तेरह दिया है, चौदह, दस, बारह, ग्यारह, बारह, तेरह, बीस, अट्ठारह, बारह, दस और बारह दिया है। तो इसमें से बताना है बहुलक। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से यदि आप तेरह देखते हैं तो तेरह इसमें सीरीज में देखेंगे सिर्फ दो बार है। देखिए यहाँ पे तेरह है, यहाँ पे तेरह, सिर्फ दो बार तेरह आया है। लेकिन यहाँ पे चौदह देखेंगे तो चौदह सिर्फ एक बार आया है। और दस को देखेंगे तो दस देखिए यहाँ पे एक है, एक यहाँ पे दो बार दस है। और यहाँ पे बारह को देखिए, देखिए यहाँ पे बारह एक बार, दो बार, तीन बार और चार बार, यानी कि बारह इसमें देख रहे हैं तो सबसे अधिक बार आया। तो यहाँ पे भी बहुलक आपका कितना होगा फ्रेंड्स, बहुलक बारह होगा। तो फ्रेंड्स देखिए इस प्रकार से बहुलक निकाला जाता है। बहुलक का अर्थ ही होता है कोई सीरीज दिया गया है, उसमें आपका कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है, वही उस संख्या का बहुलक होता है। फ्रेंड्स ये अगला क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आप निकाल के कमेंट बॉक्स में लिखें कि इस सीरीज का बहुलक क्या होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको ये वीडियो यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।